हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है गौतम कोचिंग क्लासेस। तो दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, हमने क्लास टेंथ का पॉलिटी का चैप्टर टू हमने स्टार्ट किया था जिसका नाम था Federalism, और ऑलरेडी हमने यहाँ पे चैप्टर वन की जो वीडियोस है वो अपलोड कर दी है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो वो आप जाके देख लीजिएगा, because आपसे आपको है उससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी चैप्टर वन के लिए, ठीक है। तो और हमने चैप्टर टू के ऑलरेडी दोस्तों तीन पार्ट्स अपलोड कर दिए हैं, तो अगर आपने वो पार्ट्स जाके नहीं देखे हैं तो वो देख लीजिए, क्योंकि मैंने उसमें पूरा बेसिक्स डिस्कस किया हुआ है Federalism के बारे में। ओके, तो दोस्तों आज का जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं मेनली वो पढ़ने वाले हैं कि Federalism में किस तरीके से प्रैक्टिस किया जाता है, ठीक है। ये हम मेनली यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, how is Federalism practicised, okay, practised, okay. तो चलिए यहाँ हम स्टार्ट करते हैं अब इसको, अपना टॉपिक जो है आज का वो constitutional provisions are necessary for the success of Federalism but these are sufficient, these are not sufficient. Okay, तो दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस जो होते हैं, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं Federalism के लिए, वो तो नेसेसरी हैं, वो तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं किसी भी Federalism की सक्सेस के लिए, बट ये दोस्तों सफिशिएंट नहीं है, ठीक है। If the federal experiment has succeeded in India it is not merely because of the clearly let out constitutional provision. Okay, तो इंडिया के अंदर अगर मैं बात करता हूँ फेडरल एक्सपेरिमेंट जो है वो सक्सीड हुआ है, तो दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि केवल ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के कारण ही हुआ है, ठीक है। इसके कुछ बाहरी आवरण भी हो सकते हैं, बाहरी कारण भी इसके कुछ हो सकते हैं। And the real success of Federalism in India can be attributed to the nature of democratic politics in our country. तो हमारी कंट्री में दोस्तों जो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स होती है, डेमोक्रेसी जो है हमारे यहाँ, वो सबसे बड़ा हथियार है किसके लिए, सक्सेस के लिए Federalism की, ठीक है। Federalism की सक्सेस के लिए सबसे बड़ा जो अपना हथियार है या सबसे बड़ा जो अपना कंट्रीब्यूशन है वो कह सकते हैं डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का है इंडिया के अगर अंदर अगर बात करें तो। Okay, and this ensured the spirit of Federalism, respect for biodiversity and desire for living together. Okay, तो दोस्तों ये इंश्योर करती है क्या डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स, ये इंश्योर करती है दोस्तों, इस तरीके का नेचर है डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक पॉलिसीज़ का हमारे यहाँ पॉलिटिक्स का, कि ये एक तो Federalism की स्पिरिट को बनाए रखती है, ठीक है, Federalism की स्पिरिट को बनाए रखती है, रिस्पेक्ट करती है दोस्तों किसको, डाइवर्सिटी को, यानी अलग-अलग तरीके के लोग भी हमारे यहाँ क्या होते हैं दोस्तों, साथ रहते हैं। डिजायर्ड फॉर लिविंग टुगेदर, साथ में रहने का डिज़ायर, ठीक है, साथ में रहने की जो इच्छाएँ होती है, ठीक है, and become share shared ideals in our country, ठीक है, अपने विचारों को आदान प्रदान करना। And let us look at some of the major ways in which what which is happened. Okay, तो किन किन वेज में ये होता है, ये चीज़ें हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट is linguistic state, है ना। अब ये लिंग्विस्टिक स्टेट्स क्या होता है दोस्तों? लिंग्विस्टिक स्टेट्स का मतलब ये होता है लैंग्वेज बेसिस पे जो स्टेट होते हैं मेनली, वो हम यहाँ पे देख रहे हैं। जैसे आपने सुना है कि भाई उड़ीसा में ओडिया बोली जाती है, है ना, मणिपुर में मणिपुरी बोली जाती है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप बंगाल चले जाएंगे तो वहाँ बंगाली बोली जाती है, ठीक है। फिर तमिलनाडु में तमिल बोली जाती है, आंध्र प्रदेश में तमिल बोली जाती है, कर्नाटका में कन्नड़ बोली जाती है। तो इस तरीके से क्या है दोस्तों, ये जो स्टेट्स हैं ये लिंग्विस्टिक बेसिस पे कैटेगराइज्ड हैं, ठीक है ना। तो the creation of linguistic states was first and a major test for democratic politics in our country. Okay, You look at the political map of India when it began its journey as a democracy in 1947 and that of 2017, you will be surprised by extent of changes. Okay, अगर आप देखेंगे डेमोक्रेसी की जर्नी, है ना, अगर हम आप अपने देश की डेमोक्रेसी की जर्नी देखेंगे 1947 से लेकर 2017 तक, तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो चेंजेस, है ना, जो एक्सटेंट ऑफ चेंजेस है उनको देखकर आप सब सरप्राइज रह जाएंगे, because यहाँ पे कोई भी उतने चेंजेस नहीं हुए हैं लैंग्वेजेस को लेकर, है ना, या उनके क्षेत्रों को लेकर, ठीक है। अपन ने ज़्यादा कहीं किसी का कल्चर में नहीं बदलाव किया, अपन ने किसी को ज़बरदस्ती नहीं किया कि भाई आप हिंदी ही बोलिए या ये बोलिए, ठीक है। अपन ने किसी के भी कल्चर पे वार नहीं किया, अपन ने किसी लैंग किसी की लैंग्वेज पे वार नहीं किया, ठीक है। तो चेंजेस यहाँ बहुत कम हुए हैं। And many old states have vanished and many new states have been created. तो ये हो सकता है, हुआ है कि भाई पुराने जो स्टेट्स हैं उनको टूट के टूट के दूसरे राज्य बने हैं वो, है ना, या है ना दूसरे राज्य बने हैं, ये हो सकता है, है ना, because differences हो सकते हैं, इसीलिए वो राज्य को बना दिया गया, ठीक है। And areas, boundaries and names of states have been change, तो नेम चेंज हो सकती है, बाउंड्री चेंज हो सकती है, ठीक है, और वो हुई भी है, ठीक है ना। In 1947, the boundaries of several old states of India were changed in order to create a new state. Okay, तो 1947 में बहुत सारे राज्यों की क्या की गई थी, बहुत सारे ओल्ड राज्यों की 1947 में जो है बाउंड्रीज चेंज की गई थी, और चेंज इस ऑर्डर में की गई थी दोस्तों कि हमको न्यू स्टेट्स भी बनाना है, ठीक है।
And this was done to ensure that people who spoke the same language lived in the same state. तो उन्होंने बोला कि भाई अगर जो सेम लैंग्वेज बोलने वाले लोग हैं उनको हम सेम एरिया में रखते हैं because उनके बीच में डिफरेंसेस बहुत कम होंगे। क्योंकि दोस्तों लिंग्विस्टिक बेसिस पर अगर आप देखें तो आप क्या हैं, मान लीजिए कि एक आदमी है वो हिंदी बोलता है और एक आदमी जो है वो कन्नड़ बोलता है, ठीक है। अब एक आदमी हिंदी बोल रहा है, एक आदमी कन्नड़ बोल रहा है, तो कन्नड़ वाला ना हिंदी, कन्नड़ वाला हिंदी नहीं समझ पाएगा और हिंदी वाला कन्नड़ नहीं समझ पाएगा, है ना। तो इस तरीके से बहुत प्रॉब्लम्स होने लगेगी, ठीक है, कम्युनिकेशन को लेकर, ठीक है ना। और उनका कल्चर अलग होगा, उनका कल्चर अलग होगा, तो इस तरीके से दोस्तों कल्चर में भी बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन अगर अपन लैंग्वेज के बेसिस पे देखते हैं तो कल्चर भी काफ़ी हद तक वहाँ पे सेम रहता है। इसीलिए इन्होंने बोला कि सेम जो लैंग्वेज बोलने वाले हैं वो सेम स्टेट्स में रहेंगे। And some states were created not on the basis of language but to recognise differences based on culture, ethnicity और ज्योग्राफी। और कुछ जो स्टेट बनाए गए वो लैंग्वेज के बेसिस पे ना करके उन वहाँ पे डिफरेंसेस देखा गया कल्चर्स में, एथनिसिटी और ज्योग्राफी में, ठीक है, एरिया वाइज। तो इस तरीके से उनको क्या कर दिया गया, बना दिया गया। And these include state like जैसे नागालैंड हो गया, उत्तराखंड हो गया, जहाँ झारखंड हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से वहाँ पे ये स्टेट्स थे, ठीक है। फिर जैसा कि आपको दिख रहा है, है ना, इंडिया का मैप, तो यहाँ पे क्या दिख रहा है दोस्तों, जैसे कि यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, ये आपको दिख रहा है, है ना, ये कर्नाटका दिख रहा है, है ना। फिर ये आंध्र प्रदेश पूरा हुआ करता था ना, ये बीच में तेलंगाना बन चुका है अभी ये यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। फिर ये मध्य प्रदेश है, यहाँ मेनली हिंदी चलती है, राजस्थान में भी हिंदी चलती है, राजस्थानी भी चलती है, है ना। फिर यह कौन सा अपना छत्तीसगढ़, ठीक है, तो ये आदिवासी इलाका है, तो इनका कल्चर अलग होने के कारण ये भी मध्य प्रदेश से अलग हो गया, वरना ये पूरा क्या हुआ करता था, मध्य प्रदेश हुआ करता था। फिर महाराष्ट्र में मराठी बोली जाती है, ठीक है, तमिलनाडु में तमिल बोली जाती है, केरला में मलयालम बोली जाती है। तो इस तरीके से दोस्तों स्टेट्स का डिवीजन हो गया, है ना। इससे क्या हो गया, इस तरीके से डिवीजन हो गया, ठीक है। तो चलिए फिर हम देखते हैं आगे इसमें, है ना। तो दोस्तों यहाँ क्या बोला जा रहा है, when the demand for the formation of states on the basis of language was raised, some national leaders feared that it would lead to the disintegration of the country. Okay, तो जब डिमांड उठी कि स्टेट्स का फॉर्मेशन होना चाहिए on the basis of language, तो कुछ नेशनल लीडर जो थे, बुद्धिजीवी जो थे उस टाइम के, उन्होंने बोला, उनको डर लगा कि भाई यहाँ पे क्या होगा अगर ये लैंग्वेज के बेसिस पर बढ़ गए तो कहीं ये अलग-अलग देश ही ना बन जाएँ, ठीक है। तो उस समय के लीडर्स जो थे उनको ये डर सता रहा था कि कहीं ये डिसइंटीग्रेशन ना हो जाए कंट्री का, ठीक है। लैंग्वेज बेसिस पे सब अलग-अलग हो गए तो हो सकता है कि आगे जाके ये अपनी कंट्री की भी डिमांड कर दें। इस तरीके की चीज़ें लगी लोगों को, है ना, जो लीडर्स थे उस टाइम पे उनको। And the central government resisted linguistic states for the some time. तो कुछ टाइम के लिए उन्होंने बोला कि हम लिंग्विस्टिक बेसिस पे तो कम से कम राज्य जो है उनका गठन नहीं करेंगे। But the experience has shown that the formation of linguistic states has actually made the country more united. तो अगर हम लिंग्विस्टिक बेस, बेसिस पे अगर कन, जो कंट्री को डिवाइड करते हैं, कंट्री के अंदर स्टेट्स जो हैं उनका फॉर्मेशन करते हैं, तो ये जो है दोस्तों ये ज़्यादा कंट्री के मतलब एक कंट्री को चलाने के लिए या उनकी उसकी जो एकता उसको बनाए रखने के लिए बहुत सही रहेगा, है ना। And it has also made administrator ease administration easier. तो ये एडमिनिस्ट्रेशन जो प्रशासनिक सेवाएँ हैं, जो प्रशासन है, उसके लिए भी ये काफ़ी हद तक सही रहेगा, ठीक है। फिर आते हैं लैंग्वेज पॉलिसी के ऊपर, है ना। A second test for Indian federation is the language policy. Our constitution did not give the status of national language to any one language, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ, अब लैंग्वेज पॉलिसी में हुआ, है ना। अब मान लीजिए हमारे देश में कई भाषाएँ चलती है, तो हम किसी एक भाषा को उठा के अगर अपनी जो है राष्ट्रभाषा बना देते तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती। क्यों प्रॉब्लम हो जाती? क्योंकि मान लीजिए मैंने हिंदी को उठा के अगर बना दिया तो हिंदी बोलने वाले राज्य जो हैं वो तो बहुत खुश रहेंगे सरकार से, वो तो बहुत अच्छे से रहेंगे कि चलिए ठीक है, यानी हमारी लैंग्वेज को बनाया गया, बड़े गर्व में रहेंगे। लेकिन जो बाकी स्टेट्स के लोग हैं दोस्तों, जो दूसरी लैंग्वेज बोलते हैं, उनके मन में ज़रूर ये थोड़ी सी भावना आ जाएगी कि भाई हमारी लैंग्वेज को राष्ट्रभाषा क्यों नहीं बनाया गया, हमारी लैंग्वेज को इतनी मजबूत यानी कि इतना जो कह सकते हैं महत्व क्यों नहीं दिया गया, ये एक भावना आ जाएगी। इसीलिए हमारी कंट्री ने यहाँ पे कोई भी, यहाँ पे क्या नहीं रखी दोस्तों, कोई भी यहाँ पे लैंग्वेज नहीं रखी है, राष्ट्रभाषा नेशनल लैंग्वेज कोई भी लैंग्वेज हमारी नहीं है, ये बात आपको ध्यान रखना। और हिंदी जो है वो हमने एज अ ऑफिशियल लैंग्वेज क्या कर रखी है, अडॉप्ट कर रखी है, ठीक है। तो हिंद ऑफिशियल लैंग्वेज हमारी हिंदी है और इंग्लिश भी है, और हिंदी जो है वो देवनागरी लिपि में है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। And but Hindi is mother tongue of only about forty percent of Indians. तो दोस्तों यही बात है कि भाई अगर हम हिंदी को बनाते राष्ट्रभाषा तो बाकी के जो सिक्सटी परसेंट लोग हैं जो अलग-अलग भाषाएं बोलते हैं उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा हो जाते हैं, है ना, तो यहाँ प्रॉब्लम आ जाती। इसीलिए क्या किया गया, क्योंकि चालीस परसेंट जो इंडियंस हैं उनकी ही केवल मदर टंग हिंदी है, है ना, बाकियों की नहीं है, तो यहाँ प्रॉब्लम हो सकती थी इसीलिए। And therefore There were many safeguard to protect other languages, बहुत सारे सेफ गार्ड भी लगाए गए फिर, है ना, तो उनको शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस का दर्जा दे दिया गया। Besides Hindi there are twenty one other languages, तो हिंदी के साथ मतलब हिंदी को लेकर 21 और भाषाओं को ऐसा रिकॉग्नाइज किया गया scheduled languages by the constitution. तो कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा 22 शेड्यूल्ड लैंग्वेज जो है वो जोड़ी गई संविधान के अंदर, ठीक है। तो टोटल 22 भाषाएँ हैं, ठीक है, शेड्यूल्ड लैंग्वेज के अंदर हमारी। And a candidate in an examination conducted for the central government position may opt to take the examination in any of these languages. तो अगर मान लीजिए कि किसी सेंट्रल गवर्नमेंट की पोस्ट में जाना है किसी बंदे को, किसी ने बोला, कोई कैंडिडेट बोलता है कि मुझे तो नहीं अपनी मातृभाषा तो हिंदी है हमारी, है ना, लेकिन जो मुझे अपनी भाषा है, मेरी मातृभाषा जो क्योंकि सब भाई अलग है, है ना, क्योंकि अभी जैसा अभी अपन ने पढ़ा कि चालीस परसेंट इंडियंस की केवल हिंदी है, है ना, और बाकियों की जो है वो जैसे उड़िया है, है ना, कन्नड़ है, तमिल है, तो ये सब में तो अगर कोई इनमें से कोई बंदा जो है दोस्तों ये सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता है तो उसके पास ये ऑप्शन रहता है कि अगर उस, वो उसके लिए जो एग्जामिनेशन हो रहा है उस एग्जामिनेशन को उसी लैंग्वेज में दे जिस लैंग्वेज वो जानता है और जो बाईस शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस के अंदर में आती है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आया, I hope कि आ गया होगा। And states to have their own official language, ठीक है, तो स्टेट्स की भी अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज है, तो स्टेट्स को भी यही बोल दिया गया, आज़ादी दे दी गई कि भाई आप भी अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज रख सकते हैं, है ना। And much of the government work takes place in the official language of the concerned state, तो काफ़ी स्टेट्स में यह किया भी जाता है, ठीक है, कि वहाँ उनकी जो लैंग्वेज है उसी में पूरे काम किए जाते हैं, ठीक है। And unlike Sri Lanka, the leaders of our country adopted a very cautious attitude in spreading the use of Hindi. तो यहाँ पे दोस्तों हिंदी को, क्योंकि हिंदी मातृभाषा है, है ना, तो श्रीलंका की तरह यहाँ पे दोस्तों जो अपनाया गया था तरीका वहाँ पे, उस तरीके को ना अपनाकर हमारे लीडर्स ने जो है वो बहुत ही सावधानी पूर्वक तरीके से हिंदी को जो है वो फैलाने का काम किया, यानी हिंदी भाषा का प्रचार करने का काम किया। And according to the constitution the use of English for official purpose was to stop in 1965, ठीक है।
तो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से इंग्लिश का यूज़ क्या हो गया दोस्तों, ऑफिशियल पर्पस के लिए 1965 में बंद कर दिया गया। And however many non Hindi speaking states demanded that use of English continue. In Tamil Nadu the movement took a violent form. The central government responded by agreeing to continue the use of English along the Hindi for official purpose. तो पहले आप जैसे कि अपन ने पढ़ा कि 1965 तक और इंग्लिश भी ऐसा ऑफिशियल लैंग्वेज चलती थी, लेकिन 65 में उसको क्या कर दिया गया था, 65 में उसको हटा दिया गया था। तो काफ़ी स्टेट से मांग उठी जो कि अदर हैं हिंदी के जो छोड़कर जो राज्य हैं उनके द्वारा मांग उठती है कि भाई इंग्लिश को ऑफिशियल लैंग्वेज ऐसा दर्जा देना चाहिए हिंदी के साथ साथ, ठीक है। तो फिर सेंट और बहुत सारे मूवमेंट भी होने लगे, है ना। तो इसके कारण क्या हो गया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने फिर से जो है इंग्लिश को ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज़ करना चालू कर दिया, ठीक है। And many critics think that this solution favoured the English speaking elite, ठीक है। तो इंग्लिश स्पीकिंग जो एलाइट होते हैं, तो जो इंग्लिश स्पीकिंग एलाइट लोग थे, जो बहुत उत्कृष्ट लोग होते हैं समाज के, बहुत अच्छे लोग होते हैं, वो क्या है दोस्तों, उन्होंने बहुत सारे क्या किए, उन्होंने फेवर किया किसको, इंग्लिश को, ठीक है। Promoting of Hindi continues to be the official policy of the government of India, और हिंदी का जो प्रचार प्रसार है उसको कंटिन्यू रहने दिया गया by the official policy of the government of India. Okay, promotion does not mean that the central government can impose Hindi on states where people speak a different languages. Hindi का प्रचार करने का मतलब ये नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल राज्यों के ऊपर हिंदी भाषा को थोपेगी, ठीक है। इसका मतलब ये है कि एक तरीके से प्रचार करेगी हिंदी का, ठीक है, बस। And the flexibility shown by Indian political leaders helped our country avoid the kind of situation that Sri Lankan finds itself in. Okay, तो यहाँ फ्लेक्सिबिलिटी हमको इंडियन पॉलिटिकल लीडर्स के द्वारा देखने को मिलती है दोस्तों, जिनके कारण जो है आज ये ऐसा नहीं हो पाया श्रीलंका के जैसा, जहाँ पे लैंग्वेज जो है वो थोपी जाए लोगों के ऊपर, ठीक है ना, ये यहाँ पे नहीं किया गया, ठीक है। अब देखते हैं भाई सेंट्रल स्टेट रिलेशन के बारे में। ओके, सेंट्रल स्टेट रिलेशन के बारे में देखते हैं कि सेंट्रल और स्टेट के रिलेशंस कैसे चलते हैं भाई, है ना। तो restructuring, restructuring the center state relation in one more way in which federalism has been strengthened in practice, है ना। तो रीस्ट्रक्चरिंग करना, रीस्ट्रक्चरिंग जो है दोस्तों ये क्या करती है, ये Federalism को मजबूत करने का काम करती है। सेंटर और स्टेट के बीच में जो रिलेशन है उनकी रीस्ट्रक्चरिंग होनी चाहिए। रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या होता है कि पुनर् जो पुनर्निर्माण होता है उसका कहते हैं अपन कि भाई हमें सेंट्रल स्टेट के रिलेशंस को और बेटर बनाना चाहिए, है ना, जिससे जो है वो Federalism की प्रैक्टिस को बहुत आसानी होगी। And how the constitutional arrangements for sharing power work in reality depends to a large extent on how the ruling parties and leaders follow these arrangement. तो मेनली जो है दोस्तों ये पावर शेयरिंग जो हो गया, कॉन्स्टिट्यूशनल अरेंजमेंट जितने भी बनाए गए हैं, तो इनका मतलब कब होगा, जब लोग इस चीज़ को फॉलो करेंगे, ठीक है। से जो रूलिंग पार्टीज़ है और लीडर्स जो है इस अरेंजमेंट को फॉलो करते हैं, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है इनमें अगर अपन देखें तो। And for a long time the same party ruled both at centre and in most of the states. This meant that the state government did not exercise their rights as autonomous federal units. Okay, तो इसका मतलब क्या होता है, मान लीजिए राज्य में भी एक ही की सरकार है और केंद्र में भी एक ही की सरकार है, तो राज्य जो है दोस्तों वो ऐसा ऑटोनॉमस काम नहीं कर पाते, फिर वो सेंट्रल गवर्नमेंट की बातों पे ही क्या करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर मान लीजिए उनके ऊपर बोलती है तो वो फिर उस तरीके से काम करने लगते हैं, ठीक है। तो ऑटोनॉमस फेडरल यूनिट्स जो है वो एक तरीके से यहाँ पे जो है फेल हो जाती है, फेल कह सकते हैं कि उसका जो प्रभाव है वो कम हो जाता है, क्योंकि अगर मान लीजिए अपोजिट पार्टी की सरकार होती है तो वो अपने तरीके से काम करना चाहेगी, लेकिन जो सेम पार्टी की सरकार है वो सेंट्रल के ही इशारों पर चलेगी, ठीक है। And as and when the ruling party at the state level was different, the party ruled at the center tried to undermine the power of the states. In those days, the central government would often misuse the constitution to misuse the state governments that were controlled by rival parties. Okay, तो यही बात कर रहे हैं कि आज की अगर अपन बात करते हैं तो अभी की अगर अपन बात करते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट मिसयूज़ कर रही है कॉन्स्टिट्यूशन का, है ना, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट भी उन्हीं की पार्टी की सरकार है वहाँ पे भी, तो वो इसका क्या कर रही है, मिसयूज़ करती है central government. And this undermined the spirit of Federalism. तो Federalism की आत्मा को ये क्षति पहुँचाने का एक तरीके से जो उसको आघात करने का है वो हम कह सकते हैं कि एक तरीके से उसको क्या करती है, अंडरमाइन करती है, ठीक है। And all these changed significantly after 1990, 1990 के बाद ये चेंज हुआ। And this period saw the rise of regional political parties in many states of the country, and this was also the beginning of the era of coalition government. तो ज़्यादातर ये 1990 के बाद देखा गया जहाँ पे रीजनल पार्टीज़ जो हैं दोस्तों वो बहुत ज़्यादा उभर के आने लगी, जो कि पर्टिकुलर स्टेट्स के अंदर ही जो है वो वर्क करती है, और वहाँ से फिर एरा स्टार्ट हुई किसकी, कोएलिशन गवर्नमेंट की।
ओके, जो कोएलिशन की गवर्नमेंट होती है, मिली-जुली सरकार जो होती है, गठबंधन की जो सरकार होती है, वो जो एरा है वो तभी से स्टार्ट हुई 1990 के बाद से। एंड एट द सेंटर, है ना, सेंटर के अंदर बनी तब से। And since no single party got a clear majority in Lok Sabha, the major national parties had to enter into an alliance with the many parties including several regional parties to form a government at the centre. तो अगर उन किसी को केंद्र में सरकार बनाना है तो किसी भी पार्टी को फुल वोट मिल ही नहीं रहे हैं, उनको रीजनल पार्टीज का सहारा लेना पड़ रहा है और कोएलिशन की गवर्नमेंट बनाना पड़ रहा है, ठीक है। तो लोकसभा में उसके बाद कोई क्लियर मेजोरिटी नहीं लेके आया। And this lead to a new culture of power sharing and respect for the autonomy of the state government, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, एक तरीके से पावर शेयरिंग का नया कल्चर आता है और यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट के अंदर मान लीजिए रीजनल पार्टी की सरकार रहती है और वहाँ पे केंद्र में जो है दूसरी पार्टी की सरकार रहती है, तो ये ऑटोनॉमी जो है वो दोस्तों यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट की बरकरार रहती है, ठीक है। And this trend was supported by major judgment of the Supreme Court that made it difficult for the central government to dismiss the state government in arbitrary manner. Thus, federal power sharing is more effective today than it was in the early years after the Constitution came into force. Okay, तो क्या हुआ इससे, ये हुआ दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट के भी जो मेजर जजमेंट्स आए हैं इन सेंट्रल स्टेट रिलेशंस के ऊपर, अगर अपन देखें तो ये, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए एक डिफ़िकल्टी पैदा करते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ये काम करने से रोकते हैं कि वो स्टेट गवर्नमेंट को डिसमिस नहीं कर सकती है इजीली, ठीक है, और उनके कामों में दखल नहीं दे सकती है, ठीक है। एंड दस फेडरल पावर, जो फेडरल पावर शेयरिंग है वो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगी, ठीक है, then it was early years after the constitution came into force. तो कॉन्स्टिट्यूशन के आने के बहुत साल बाद, है ना, शुरुआती ईयर्स में जो है वो अगर अपन बात करें तो फेडरल जो स्ट्रक्चर था वो उतना अच्छा नहीं था जितना कि आज है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे कही जा रही है। फिर दोस्तों यहाँ पे कुछ आपको पिक्चर्स भी दिखेंगे, ठीक है। ये जैसे आप पिक्चर देखेंगे तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये आपको स्टेट्स दिख रहे हैं यहाँ पे, है ना, ये स्टेट्स हैं। अब ये मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है, तो ये पावर ऑफ स्टेट्स क्या कर रही है, ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट के लोग हैं ये इनको क्या कर रहे हैं, प्रदान कर रहे हैं, और ये सामने कटोरा लेके खड़े हैं। मतलब इस तरीके की हालत शुरुआती देशों में, शुरुआती दौर में यहाँ पे हुआ करती थी कि सेंटर जो है वो, जो सेंटर बोल रहा, जो स्टेट्स हैं वो केंद्र के बहुत ज़्यादा अधीन हुआ करते थे। और यहाँ पे क्या हुआ करता था, एक तरीके से अपन बोल सकते हैं कि ज़्यादा पावर्स जो है वो इनको नहीं दी जाती थी। लेकिन अगर आज की बात हम करें तो पहले के मुकाबले स्टेट्स के पावर जो है वो ज़्यादा है, ठीक है।
तो ये देख पा रहे हैं जैसा कि आप, है ना, यहाँ पे फिर ये दिया हुआ है, ठीक है, ये कोएलिशन गवर्नमेंट है। तो ये देखिए बहुत सारे लोगों को मिला के ये एक आदमी बैठा हुआ है, ठीक है, सेंटर पे। तो ये इस तरीके से हुआ, ठीक है। फिर दोस्तों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, है ना। और यहाँ पे आज अगली जो क्लास में हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी इन इंडिया। तो जो लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी है इंडिया के अंदर वो किस टाइप की, वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। तो ये अगला अपना टॉपिक रहने वाला है, ठीक है। तो अगर तब तक अभी आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहे। ओके।